Hello everyone, welcome to genique JE Study. कैसे हैं आप सभी लोग? लास्ट टाइम हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि भाई आ, कैसे थियोडोलाइट से हम ट्रावर्सिंग करते हैं। तो ट्रावर्सिंग में हम लोग बात कर रहे थे जो है कोऑर्डिनेट मेथड जो मैंने आपको बताया था, उसके पहले मैंने तीन मेथड्स और बताए थे आपको। तो चलिए उस पर डिस्कशन हम लोग अपना स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन फटाफट आप लोग एक काम करिए कि बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, सेशन को शेयर कर दीजिए और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए। इसका बेनिफिट आपको मिलेगा क्योंकि बहुत बड़ी से बड़ी file, PDF, important notifications, important informations, वो सभी चीजें आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगी। ओके, तो आपका टाइम बिना वेस्ट किए हुए अब मैं आगे बढ़ता हूं। और हम लोगों ने लास्ट टाइम बात किया था कि plotting, traverse plotting, traverse plotting की हम लोगों ने बात किया था। ठीक है, ट्रावर्स प्लॉटिंग की हम लोग बात कर रहे थे डियर। अब ट्रावर्स प्लॉटिंग में क्या है कि थियोडोलाइट से कर रहे थे, उसमें दो मेथड्स थे, तीन मेथड्स थे। पहला था आपका बाई प्रोटेक्टर, उस पर डिस्कशन हो गया था। ठीक है, बाई प्रोटेक्टर, इस पे कुछ चीजें और मैं आपको क्लियर कर देता हूं। टेंजेंट मेथड, ठीक है, बाई टेंजेंट मेथड या टेंजेंशियल मेथड जिसे बोलते हैं। ठीक है, टेंजेंट मेथड या टेंजेंशियल मेथड। और थर्ड आता है डियर, जिसे हम लोग बोलते हैं कॉर्ड आर्क मेथड, उसको आप कॉर्ड मेथड लिखेंगे। ठीक है, कॉर्ड मेथड ज्यादा बेटर है। ठीक है, कॉर्ड मेथड, कॉर्ड मेथड में थोड़ा सा आपको आई थिंक डाउट रहा होगा तो उसको मैं फिर से एक्सप्लेन कर देता हूं। जैसे कि कोई हमारी <clears throat> रेखा है, कोई हमारी लाइन है, ठीक है, उसको हम सर्वेक्षण रेखा चक्रम की रेखा है जो कि हमारे आधार लाइन से थीटा एंगल बना रही है। ठीक है, हमारे बेस लाइन से थीटा एंगल बना रही है कोई लाइन ओबी। अब हमें इस ओबी को ड्रॉ करना है जो कि बेस लाइन से थीटा एंगल बना रही है। ठीक है, तो क्या करेंगे हम लोग, बेस लाइन पर ही ओ को सेंटर लेके एक, एक सफिशिएंट रेडियस आर का जो है एक आर्क लगाएंगे जो इस पॉइंट को कहीं डी पर कट करेगा। ठीक है, ओ भी हमें रिप्रेजेंट करना है, ड्रॉ करना है, प्लॉट करना है, कैसे करेंगे? बेस लाइन ये हो गई आपकी, ये आपकी बेस लाइन हो गई। कौन सी लाइन हो गई? बेस लाइन। अब एक कोई भी रेडियस आप आर्क ले लीजिए, ठीक है, जो इसको डी पॉइंट पे कट कर रहा है। अब हम क्या करेंगे, डी को सेंटर ले करके एक two R sine theta by two ना, two R sine theta by two radius का एक और आर्क लगाएंगे जो इस पहले से लगाए हुए आर्क को कहीं कट करेगा। जहां पर ये कट करेगा वो पॉइंट बी मान लेते हैं हम लोग, वो पॉइंट बी मान लेते हैं और ओ से बी को बढ़ाते हुए आगे की तरफ निकल जाएंगे। ये जो लाइन होगी यही हमारी लाइन होगी बाई कौन से मेथड, जिसको हम लोग कहते हैं कॉर्ड मेथड, ठीक है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, कॉर्ड मेथड कहते हैं डियर, ठीक है। तो वेरी इजी वे में आपको आई थिंक मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा। और डिफ्लेक्शन एंगल के लिए मैंने बोला था, डिफ्लेक्शन एंगल के लिए जो है एक फॉर्मूला बताया था मैंने कि भाई सबका सम जो है 360 डिग्री होना चाहिए, ठीक है। और चाहे वो नेट सम हो, नेट सम होगा वो, और चाहे डायरेक्ट एंगल हो, मतलब राइट साइड से हो, क्लॉकवाइज हो या एंटी क्लॉकवाइज हो, ठीक है। तो और दूसरा इसमें था ओपन ट्रावर्स के लिए, ओपन ट्रावर्स के लिए मैं फिर एक बार आपको यहाँ पर जो है क्लियर करा देता हूँ कि bearing of first line, bearing of first line, ठीक है, जो भी फर्स्ट लाइन का बियरिंग होगा डियर, ठीक है, प्लस जो है <clears throat> क्या है, प्लस आपका net sum of, net sum of, ठीक है, इनका जो भी नेट सम होगा इसका भी क्या और इसका पूरे का सम, पूरे का नेट सम, सम ऑफ, अभी ये बायां वर्त कोण है बाईं तरफ से, तो इसको आप एंटी क्लॉकवाइज मान सकते हैं ना, sum of all anti clockwise, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज एंगल्स ना, एंटी क्लॉकवाइज एंगल्स माइनस, जी हाँ माइनस, माइनस क्या हो जाएगा, <clears throat> minus four bearing of, minus four bearing of last line, last line का fore bearing dear, last line minus fore bearing of last line, ठीक है। इनका जो टोटल नेट सम होगा, इन सभी का जो नेट सम होगा वो 180 से डिविजिबल होना चाहिए in case of open traverse के केस में, ठीक है। ये चीजें आपको क्लियर करनी है, ठीक है, ये चीजें क्लियर हो गई मेरे ख्याल से आई थिंक। अब हम लोग बात कर रहे थे लास्ट मेथड जो मैं बात कर रहा था आपसे, जिसे बोलते हैं कोऑर्डिनेट मेथड, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं डियर, कोऑर्डिनेट मेथड। तो कोऑर्डिनेट मेथड की मैं बात करूं, क्योंकि angle method, angle and distance method में ये आपने क्लियर कर लिया, ये आपका by protractor, tangent method, by chord method. अब हम लोग बात करेंगे सेकेंड कि एक्चुअली में जो ट्रावर्स प्लॉटिंग के जो मेथड है ना, जो ट्रावर्स प्लॉटिंग के मेथड है थियोडोलाइट में, इसमें पहला था angle and distance method, angle and distance method dear, angle and distance method, ठीक है। और दूसरा जो है डियर जिसकी हम लोग बात कर रहे हैं वो है आपका सेकेंड कोऑर्डिनेट मेथड ना, कोऑर्डिनेट मेथड, निर्देशांक विधि, कोऑर्डिनेट। तो कोऑर्डिनेट मेथड जो है डियर, इसके बारे में हम, हम लोग डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये तो अपना ओके हो गया, angle of distance, angle and distance method तो क्लियर हो गया। कोऑर्डिनेट मेथड जो आपका है, <clears throat> निर्देशांक विधि जो है, आज हम लोग अब इस पर डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए भाई बिना टाइम वेस्ट के आगे बढ़ते हैं। कोऑर्डिनेट मेथड जो है, कोऑर्डिनेट मेथड के लिए कुछ आवश्यक चीजें थी जो मैंने आपको बताई थी, ठीक है। कोऑर्डिनेट के पहले हम लोग को कोऑर्डिनेट पता होना चाहिए कि भैया सर्वे में कौन-कौन से कोऑर्डिनेट हैं, कैसे कैसे, ठीक है, वो सारी चीजें हमें पता होनी चाहिए डियर। तो ये पता मैंने आपको बताया ही था, ठीक है, मैंने आपको बताया था <clears throat> कि जैसे कि ये इस तरह से फोर कोऑर्डिनेट्स हो गए, ये फर्स्ट, इसमें सेकंड इसको लिया जाता है, थर्ड इसको लिया जाता है और फोर्थ इसको लिया जाता है, ठीक है। और कोई भी डायरेक्शन जो हम मेरिडियन के पैरेलल, ये मेरिडियन हो गया ना नॉर्थ और साउथ, ये ईस्ट और ये वेस्ट ना, ठीक है। तो मेरिडियन के पैरेलल जो लेंथ लेते हैं उसको अपन लोग लैटिट्यूड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लैटिट्यूड। अब ये लैटिट्यूड नॉर्थ में है तो इसको नॉर्थ, नॉर्थ डायरेक्शन में जा रहा है तो नॉर्थिंग लेंगे तो नॉर्थिंग का साइन प्लस लेते हैं, ठीक है। अब और साउथ के डायरेक्शन में इस तरह से जा रहा है तो इसको साउथिंग बोलते हैं, साउथ का साइन नेगेटिव लेते हैं डियर, साउथ का साइन नेगेटिव लेते हैं। ईस्ट के साइड में जा रहा है तो इसको ईस्टिंग बोलेंगे और ये ईस्ट के साइड में आप ध्यान दीजिए डियर, मेरिडियन के पैरेलल जा रहे हैं, मेरिडियन के अभी परपेंडिकुलर जा रहे हैं, ये मेरिडियन के परपेंडिकुलर जा रहे हैं, ठीक है। तो कोई भी मेजरमेंट जो हम मेरिडियन के परपेंडिकुलर लेंगे, अगर वो ईस्ट की तरफ जाएगा उसको ईस्टिंग बोलेंगे, उसका साइड अपन को साइन, साइन अपन को पॉजिटिव लेना है डियर। और अगर वेस्ट डायरेक्शन में जा रहे हैं तो उसको हम लोग वेस्टिंग बोलेंगे और उसका हमें जो साइन है डियर उसको जो है नेगेटिव लेना है, ठीक है, उसका साइन नेगेटिव लेना है डियर। और अब मैं आपको बताऊं कि जैसे <clears throat> कोई भी लाइन, तो कोई भी सर्वेक्षण रेखा, ठीक है, अब इस क्रम में ये चीजें तो आपको इतनी क्लियर है मेरे ख्याल से, लैटिट्यूड क्या होता है, डिपार्चर क्या, डिपार्चर को डी से रिप्रेजेंट करते हैं, लैटिट्यूड को एल से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब इसके बाद एक चीजें और मैं आपको यहाँ क्लियर करना चाहता हूं डियर <clears throat> कि कोऑर्डिनेट मेथड के क्रम में दो चीजें आती हैं डियर। कोऑर्डिनेट्स दो टाइप के होते हैं। पहला बोले तो डिपेंडेंट कोऑर्डिनेट जिसे बोलते हैं, सॉरी पहला मैं आपको बताने जा रहा हूं इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट। डिपेंडेंट इसके बाद में आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो पहला है इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट। क्या है डियर? इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट, ठीक है ना, इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट। अभी इसी को ना एक नाम से और भी जानते हैं हम लोग, जानते हो क्या? इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट मेथड। इसको हम टोटल कोऑर्डिनेट के नाम से भी भैया जानते हैं इसको हम, जी हाँ, टोटल कोऑर्डिनेट, टोटल कोऑर्डिनेट भी बोलते हैं इसको, टोटल कोऑर्डिनेट, ठीक है, टोटल कोऑर्डिनेट मेथड के नाम से जानते हैं, ठीक। दूसरा इसके बाद है डियर, जिसको हम लोग बोलते हैं डिपेंडेंट कोऑर्डिनेट। क्या है? डिपेंडेंट, डिपेंडेंट कोऑर्डिनेट। ये इंडिपेंडेंट था, इस टोटल डिपेंडेंट कोऑर्डिनेट को जो है, ठीक है, ये आपका हो गया इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट, दूसरा है डिपेंडेंट कोऑर्डिनेट, ठीक है, ये आपका डिपेंडेंट कोऑर्डिनेट हो गया। अब भाई बात आती है कि पहले की टोटल कोऑर्डिनेट या इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट है क्या। जब हम किसी रेखा के, जैसे मान लीजिए मैं कोई ट्रावर्स यहाँ पर ले रहा हूँ, ठीक है, सपोज that ये ट्रावर्स में ले रहा हूँ। अब ये ट्रावर्स के तीन पॉइंट्स है ना, ये ए, ये बी और ये सी। जब हम इसके सिरों के निर्देशांक, ये देख रहे हैं ए के निर्देशांक मूल बिंदु, ये मूल बिंदु है ना ओरिजिन, जिसका क्या है जीरो कामा जीरो है, मूल बिंदु ओरिजिन इसे तो बोलते हैं, ये ओरिजिन हो गया। अब इस, इस, अ, ओरिजिन के रिस्पेक्ट में इस ट्रावर्स के बिंदुओं के शीर्ष बिंदुओं के निर्देशांक, ए के निर्देशांक मान लेते हैं भैया, और ये बी के निर्देशांक देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक, सी के निर्देशांक देखिए कहाँ से कहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक। तो ए के निर्देशांक भैया हमने मान लिया, अब एक्स कामा वाई, बी के निर्देशांक हमने मान लिया ये x one comma y one, और सी के निर्देशांक x two comma y two ना, ठीक है, इस तरह से निर्देशांक मिल रहा है। अब यहाँ पे देखिए जो पहले लिखा जाता है that is latitude, दूसरा जो लिखा जाता है वो डिपार्चर, ठीक है। अब इसका साइन तो आपको क्लियर होगा भाई, फर्स्ट क्वाड्रेंट में मैंने बताया था कि पहले लैटिट्यूड होता है, डिपार्चर, लैटिट्यूड डिपार्चर दोनों पॉजिटिव ले आते हैं सेकंड में, फर्स्ट में। सेकंड में भैया लैटिट्यूड आपका नेगेटिव हो जाएगा, डिपार्चर पॉजिटिव रहेगा, ठीक है, डिपार्चर ईस्टिंग में, लैटिट्यूड वेस्ट साउथिंग में जा रहा है। थर्ड में डियर क्या होता है कि भैया लैटिट्यूड डिपार्चर दोनों नेगेटिव चले जाते हैं, ठीक है। और फोर्थ में क्या होगा, डिपार्चर आपका पॉ-, आ, डिपार्चर आपका नेगेटिव रहेगा डियर और लैटिट्यूड पॉजिटिव रहेगा, ठीक है। अब इसके निर्देशांक आपको यहाँ क्लियर हो रहा। अब एक चीज और ध्यान दीजिए यहाँ पर कि जब हम इस, ये जो इसके पॉइंट्स ए बी सी सारी चीजें आप देख रहे हो डियर, तो इसके निर्देशांक ओरिजिन मतलब मूल बिंदु के रिस्पेक्ट में जा रहे हैं ना, है ना, ओरिजिन मूल बिंदु के रिस्पेक्ट में हम मेजर कर रहे हैं, मतलब ये जो एक्स कामा वाई है ओरिजिन से इसकी दूरी है, एक्स अक्ष के समांतर वाई अक्ष के समांतर, एक्स अक्ष के समांतर वाई एक्स वाई के समांतर। तो ये जितने भी मेजरमेंट हम ले रहे हैं डियर, ये ओरिजिन के रिस्पेक्ट में ले रहे हैं ना, ओरिजिन मूल बिंदु के रिस्पेक्ट में ले रहे हैं। जबकि तो इसी को जब हम किसी बिंदु के निर्देशांक डियर मूल बिंदु यानी ओरिजिन के रिस्पेक्ट में लेते हैं, तो उसी को जो है हम आ, जो है डिपेंड इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट मतलब स्वतंत्र कोऑर्डिनेट या फिर जिसे बोलते हैं टोटल कोऑर्डिनेट के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो टोटल कोऑर्डिनेट क्या होते हैं कि जब हम किन्हीं जब बिंदुओं के निर्देशांक हम मूल बिंदु के संदर्भ में ओरिजिन के रिस्पेक्ट में ओरिजिन के रेफरेंस में मेजर करते हैं डियर, तब वो जो निर्देशांक हमें ज्ञात होते हैं उन्हीं को हम इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट या फिर टोटल कोऑर्डिनेट के नाम से जानते हैं। वेरी सिंपल।
अब दूसरी बात आती है कि भैया डिपेंडेंट कोऑर्डिनेट क्या चीज है। दूसरी बात आती है कि डिपेंडेंट कोऑर्डिनेट क्या चीज है। तो डिपेंडेंट कोऑर्डिनेट में मैं आपको बता दूं कि डिपेंडेंट कोऑर्डिनेट ये है कि जब हम बिंदुओं के निर्देशांक मूल बिंदु से नहीं, ठीक है, या इन्हीं को डिपेंडेंट कोऑर्डिनेट को कॉन्जिक्यूट, जो है <coughs> कॉन्जिक्यूटिव कोऑर्डिनेट के नाम से भी आप जान सकते हैं। जब हम मतलब अन्य बिंदुओं के निर्देशांक मूल निर्दे-, मतलब तो डिपेंड इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट्स या फिर जिन्हें टोटल कोऑर्डिनेट के रिस्पेक्ट में मेजर करते हैं। जैसे कि मान लीजिए इसी सी का निर्देशांक अब मैं ओ से मेजर ना करके यहां पे मैं ए के रिस्पेक्ट में मेजर करूं, मतलब इस सी की ए से दूरी, अब ए क्या है, इसका टोटल कोऑर्डिनेट है या इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट है ओरिजिन से। अब सी का डिस्टेंस हम ए के रिस्पेक्ट में मेजर करते हैं, तो ए के रिस्पेक्ट में जब मेजर करें, अब ये क्या है हमारा टोटल कोऑर्डिनेट है ऑलरेडी, मतलब इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट। तो इससे इसकी जब हम दूरी दिखाएंगे एक्स अक्ष पर और वाई अक्ष पर जो दूरी दिखाएंगे डियर, ठीक है, तब जो इसके निर्देशांक ज्ञात होंगे, मान लेते हैं x two bar comma y bar, y two bar है, तो ये इसके डिपेंडेंट कोऑर्डिनेट हो जाएंगे। अब ये इनको आश्रित कोऑर्डिनेट भी कहते हैं। रीजन क्या है कि ये जो कोऑर्डिनेट आप देख रहे हैं डिपेंडेंट कोऑर्डिनेट, ये डिपेंड कर रहे हैं, ये इस पर आश्रित हो रहे हैं, इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट पर, टोटल कोऑर्डिनेट पर डिपेंड है। देखिए इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट किसी पर डिपेंड नहीं है, वो स्वतंत्र है, वो फ्री है, लेकिन डिपेंडेंट कोऑर्डिनेट उस पर डिपेंड है इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट पर, इसीलिए ये डिपेंडेंट कोऑर्डिनेट के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। तो ये दो तरह के निर्देशांक हो गए डियर, ठीक है। I think मेरे ख्याल से ये चीजें आपको क्लियर होंगी। अब इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि अब जैसे कि ये तो चलिए बात हो गई भाई कोऑर्डिनेट का, कोऑर्डिनेट पता चल गया आपको। अब इस तरह से कोऑर्डिनेट पता चल जाते हैं और उन पॉइंट्स को हम ज्वाइन करते जाते हैं तो हमारा वो ट्रावर्स जो है कंप्लीट होता चला जाता है। लेकिन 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 ये ट्रावर्स कंप्लीट अगर क्लोज ट्रावर्स ले रहे हैं तो क्लोज ट्रावर्स का मतलब वो भैया कि जहां से हमने वर्क स्टार्ट किया वहीं पे हमारा वर्क खत्म होना चाहिए था, लेकिन वहां पे ना खत्म होके उससे पहले ही अगर खत्म हो जा रहा है कि क्लोज ट्रावर्स का मतलब ये हुआ डियर कि वर्क जहां से स्टार्ट किया था वहीं से आप, वहीं पर आप एंड भी करिए ना, जो वर्क आपने जहां से स्टार्ट किया था वहीं पर एंड भी करिए। लेकिन जैसा कि मैंने बताया आपको लिमिट भी बताई, अगर मान लीजिए आप एक्यूरेट, ठीक है ना, एक्यूरेट ट्रावर्सिंग कर रहे हो, एक्यूरेट ट्रावर्सिंग, अगर एक्यूरेट ट्रावर्सिंग कर रहे हो डियर ना, तो इसका जो लिमिट है एंगुलर एरर का वो है छह सेकेंड अंडर रूट एन, जहां पे N number of sides of traverse है और जो है क्या नाम है भाई, अरे जो ये तो एंगुलर एरर के लिए और लीनियर एरर के लिए one in twenty five thousand है, one in twenty five thousand dear, ठीक है ना, one in twenty five thousand है। तो इस चीज को फुलफिल करना है हमें।
ठीक है, तो अब इसके लिए जैसे मान लीजिए कोई क्लोजिंग एरर रह जाती है, तो क्लोजिंग एरर यहाँ पे एक्चुअली में क्या है, तो चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं भाई क्लोजिंग एरर क्या चीज है, है ना। तो क्लोजिंग एरर पर हम लोग भाई फटाफट पहुँचते हैं और उसके बाद देखते हैं फिर क्या चीजें हैं। क्लोजिंग एरर ना, क्लोजिंग एरर, तो क्लोजिंग एरर पर अब हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। Closing error, okay. Closing error की अगर मैं बात करूँ डियर, तो जैसा कि मैंने बताया आपको कि भैया ट्रावर्स है हम लोगों का, ठीक है, ट्रावर्स है, तो जैसे ये <clears throat> सॉरी, ठीक, ये ट्रावर्स, अब ठीक है, ये traverse A B C D और ई, ठीक है। अब यहाँ पर डियर देखिए, ये A station that is B station that is C station that is D station that is E station, ठीक है। हमने वर्क ए से स्टार्ट किया लेकिन एंड कहाँ पर हो रहा है, ये मान लेते ए डैश है। देखिए इतनी जगह बच रही है बीच में। क्लोज ट्रावर्स का मतलब है कि ट्रावर्स पूरा क्लोज होना चाहिए। हमने अगर ए से वर्क स्टार्ट किया तो ए पर ही एंड होना चाहिए, लेकिन ए पर एंड ना होके ए डैश पर एंड हो रहा है। देखिए ए ए डैश जो डिस्टेंस आप देख रहे हो डियर यहाँ पर, ये डिस्टेंस जो ए ए डैश है इसी को is equal to ई, इसी को क्लोजिंग एरर बोलते हैं। क्या बोलते हैं डियर? क्लोजिंग एरर बोलते हैं। अब ये क्लोजिंग एरर ध्यान दीजिए, एक तिरछी लाइन जा रही है, यहाँ से अगर मैं इस पर लंब डालूं, ठीक है, ये लंब डाल दिया तो ये तो आपका लैटिट्यूड हो गया और ये आपका सबमिशन ऑफ डिपार्चर हो गया, ठीक है, और ये आपकी वो लाइन हो गई जो इससे थीटा डिग्री पर इंक्लाइंड है, ठीक है। तो अब इसके लिए, अब इसमें दो चीजें पॉसिबल है ना कि भैया इसमें एंगुलर एरर रह गई हो हमसे, अब ये एंगुलर एरर चाहे इंक्लूडेड एंगल के फॉर्म में हो या फिर बियरिंग के फॉर्म में हो, तो उसमें कुछ में भी हो सकता है एंगुलर एरर, ठीक। और दूसरा हमसे लीनियर एरर हो सकता है, भाई रेखाओं की लंबाई में भी तो त्रुटि हो सकती है हमसे, ये भी तो हो सकता है, ठीक है। तो अब इन दोनों चीजों के हिसाब से हमें पहले इसका जब प्लॉटिंग कर रहे हैं उस हिसाब से हमें एडजस्टमेंट कर लेना चाहिए। और हमेशा ध्यान दीजिए, पहले एंगुलर एरर को हमें रिमूव करना चाहिए, एलिमिनेट करना चाहिए। एंगुलर एरर को रिमूव करने से फायदा ये होगा डियर कि एंगुलर एरर में क्या होगा कि एंगुलर एरर में करने से, एरर को रिमूव करने से जितना भी ज्योमेट्रिकल कंसेप्ट होगा, जितना भी ज्योमेट्रिकल प्रोविजन होगा, वो सारी कंडीशन को क्राइटेरिया फुलफिल होने लगेगा और फिर लेंथ अपने आप एडजस्ट होने लगेगी, ठीक है। लेंथ को हम और अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे लीनियर एरर में करेक्शन के थ्रू। और जो ये क्लोजिंग एरर है ये एक लिमिट तक होनी चाहिए, मतलब कि एक लिमिट से ज्यादा अगर हो रही तो वर्क एक्सेप्टेबल नहीं होगा, है ना, वर्क एक्सेप्टेबल आपका नहीं होगा। तो एंगुलर एरर को डियर हम लोग पहले सेट करते हैं। और इसी के लिए हमें ट्रावर्स का कुछ एडजस्टमेंट करना पड़ता है। ट्रावर्स की जो आ, मतलब मेजरमेंट है उनमें हमें एडजस्टमेंट करना पड़ता है। देखिए कौन कौन से एडजस्टमेंट करने पड़ते हैं, ठीक है। एडजस्टमेंट इसमें तीन है dear. Adjustment of angular error, ठीक है, एडजस्टमेंट ऑफ एंगुलर एरर तीन तरह के एडजस्टमेंट करने पड़ेंगे आपको। पहला एडजस्टमेंट ऑफ एंगुलर एरर, दूसरा adjustment of bearings, bearings, bearings का भी एडजस्टमेंट तो करना है, और तीसरा एडजस्टमेंट ऑफ क्लोजिंग एरर। अभी तीनों का एडजस्टमेंट बताता हूं कैसे करना है। एडजस्टमेंट ऑफ क्लोजिंग एरर ना, ठीक है। एडजस्टमेंट ऑफ एंगुलर एरर जो अभी तक आप कंपास में पढ़ रहे थे वो 15 मिनट अंडर रूट एन पढ़ रहे थे, पढ़ रहे थे कि नहीं? लेकिन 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 वो फिफ्टीन मिनट पंद्रह अंडर रूट फिफ्टीन मिनट इसलिए पढ़ रहे थे क्योंकि 15 मिनट उसका लीस्ट काउंट होता है। यहाँ पे थियोडोलाइट यूज करता है, थियोडोलाइट का लीस्ट काउंट 20 सेकंड होता है, 1 सेकंड भी होता है, 2 सेकंड भी, जो भी लीस्ट काउंट है। तो एडजस्टमेंट ऑफ एंगुलर एरर, पहली बात तो ये डियर कि जो भी क्लोज ट्रावर्स है आपको पता है कि उस चीज को फुलफिल करना चाहिए। किस चीज को? कि इंटीरियर एंगल का सम है ना, इंटीरियर एंगल का सम जो है two N minus four into समकोण होना चाहिए, और एक्सटीरियर एंगल का सम, एक्सटीरियर एंगल का सम जो है टू एन प्लस फोर होना चाहिए इंटू नाइनटी डिग्री। ये कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। मान लीजिए भैया कि कोई पेंटागन है, तो पेंटागन का आपको पता है दो, sorry two into five minus four into ninety degree ना, दो पंजे दस में चार, छह नौ चौवन, पाँच सौ चालीस। कोई पेंटागन आ रहा है तो उसके अंतर्गत कोणों का योग 540 अंश होना चाहिए, ठीक है। मान लीजिए 540 डिग्री तो थोड़ा 10-15 मिनट कम ज्यादा है, तो जितने पांचों एंगल्स होंगे उसमें सब इक्वली डिस्ट्रीब्यूट। लेकिन जब एक सर्टेन लिमिट तक ना, वो एक लिमिट से ज्यादा बढ़ेगा तब वो जो है वर्क एक्सेप्टेबल नहीं होगा, तब फिर वो हमें पूरा वर्क फिर से रिपीट करना पड़ेगा, फिर से रीस्टार्ट करना पड़ेगा। तो पहली बात तो ये देखिए कि भैया इंक्लूड एंगल सब इतना आ रहा है कि नहीं। अगर एक लिमिट में आ रहा है, परमिसेबल लिमिट में आ रहा है, तो सभी एरर्स को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, सभी पर करेक्शन लग जाएगा सभी इंक्लूड एंगल पर, ठीक। और उसके बाद जो है और करेक्शन, और देखिए इसका और एडजस्टमेंट क्या हो सकता है कि जो लीस्ट काउंट है ना, जो लीस्ट काउंट है under root N into under root N, जो लीस्ट काउंट है अंडर रूट एन जो है, ये जो है आपका होना चाहिए, क्या बोलते हैं जिसे, एडजस्टमेंट ऑफ एंगुलर एरर, ठीक है, ये एडजस्टमेंट होना चाहिए डियर। और दूसरा इसके बाद आता है बियरिंग्स, दूसरा इसके बाद आता है डियर बियरिंग्स। तो बियरिंग के लिए एडजस्टमेंट मैं बता दूं, जैसे मान लीजिए टोटल एरर ई है और बियरिंग्स के लिए आपको पता है फोर बेरिंग बैक बेरिंग का डिफरेंस 180 डिग्री होना चाहिए, वो भी चीजें आपको आनी, आनी चाहिए। और यहाँ पर adjustment for bearing, adjustment for bearing के लिए एडजस्टमेंट फॉर बियरिंग, ठीक है, एडजस्टमेंट फॉर बियरिंग के लिए क्या हो जाएगा डियर बताऊं मैं आपको। बियरिंग के लिए जो एडजस्टमेंट होगा वो अगर टोटल एरर मान लीजिए ई है और total number of side N है, एन ई बाई एन हो जाएगा, ठीक। फर्स्ट बियरिंग के लिए एडजस्टमेंट क्या करेंगे, for first bearing, first bearing में जो है आपका E by N, one E by N, ठीक है। सेकेंड बियरिंग के लिए आपका टू ई बाई एन हो जाएगा, ठीक। इसी तरह से डियर थर्ड के लिए, थर्ड के लिए <clears throat> थ्री ई बाई एन हो जाएगा, एंड सो ऑन। फिर एंथ बियरिंग के लिए डियर अगर बात करें तो एन ई बाई एन हो जाएगा, यानी कि ई, ठीक है। तो इस तरह से ये एडजस्टमेंट है जो आप देख रहे हैं यहाँ पर थियोडोलाइट के लिए जो है, ठीक है, थियोडोलाइट के बियरिंग्स के लिए एडजस्टमेंट, ठीक है। तो इस तरह से आप बियरिंग में एडजस्टमेंट कर सकते हो। अब नेक्स्ट जो आता है adjustment of closing error, adjustment of closing error जो आता है dear, adjustment of closing error की बात करें हम अगर, तो नेक्स्ट चलिए हम लोग डिस्कस कर लेते हैं एडजस्टमेंट ऑफ क्लोजिंग एरर ना, एडजस्टमेंट ऑफ क्लोजिंग एरर। तो एडजस्टमेंट ऑफ क्लोजिंग ना, ठीक है, adjustment of closing error, adjustment of closing error में क्या होगा डियर कि <clears throat> जो भी एडजस्टमेंट है क्लोजिंग एरर का तो आपको पता ही है कि <clears throat> ये जो ट्रावर्स है हमारा, ठीक है। अब यहाँ से देखिए, ये पिक्चर से मैं आपको यहाँ क्लियर कर देता हूँ। ये लैटिट्यूड एट डिपार्चर, ये राइट एंगल के सामने की रेखा कर्ण हो गई, ठीक है, हाइपोटेन्यूज हो गई। तो इसकी ये एल, ये closing error A A dash या एल क्या मिल जाएगा आपका, जैसे यहाँ से, जैसे मान लीजिए ये क्लोज ट्रावर्स हो गया, A B C D E और ये ए डैश। अब ये ए डैश ये तो लैटिट्यूड हो गया और ये डिपार्चर हो गया, ठीक है। A A dash is equals to E, closing error हो गई, ठीक है ना, A dash equal to E closing error हो गई। अब <clears throat> A dash equal to E जो क्लोजिंग एरर आप देख रहे हो डियर यहाँ पर, इस क्लोजिंग एरर <clears throat> को आप क्या करेंगे, देखिए सिंपल सी बात है भैया, ये राइट एंगल बन रहा है तो लगा दीजिए पाइथागोरस थ्योरम। तो A A dash is equal to E is equal to क्या हो जाएगा, under root summation of latitude का square under root summation of departure का स्क्वायर, हो गया काम अपना। इस तरह से आपको मिल जाएगा। और जो ये लाइन, जो ये लाइन इसके साथ थीटा कोण बना रही है अगर, तो यहाँ से tan theta is equal to मिल जाएगा summation of departure summation of latitude dear, ठीक है, summation of departure and summation of latitude. यहां से अगर एल कॉस थीटा, इसके दो घटक निकाले हम, ठीक है, तो ये आपका एल कॉस थीटा हो जाएगा लैटिट्यूड, जो लैटिट्यूड है वो एल कॉस थीटा हो जाएगा डियर, और डिपार्चर क्या हो जाएगा, एल साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है, इंक्लाइंड एंगल पे ये L sine theta L cos theta. तो किसी भी, किसी भी डियर क्या है कि किसी भी क्लोज टावर्स के लिए जो लैटिट्यूड होते हैं, सबमिशन ऑफ लैटिट्यूड, मतलब जितने भी लैटिट्यूड होते हैं भाई, बहुत सारी लाइन तो बहुत सारे उनके जो है latitude L cos, L one cos theta one, L two cos theta two, जैसे मान लीजिए बहुत सारे हैं, ठीक है, L one cos theta one, L two cos theta two and so on, ठीक है। उसी तरह से ये L one sine theta one, L two sine theta two, ठीक, एंड सो ऑन। तो इसके जो लैटिट्यूड होते हैं डिपार्ट और उनका जो सम होता है, sum of latitude, arithmetic sum ना, arithmetic sum, arithmetic sum of latitude जो होता है वो जीरो होना चाहिए। इसी तरह से एरिथमेटिक सम ऑफ डिपार्चर जो होना चाहिए डियर, वो भी जीरो होना चाहिए, ठीक है। इन कंडीशन को हमें फुलफिल करना है डियर, ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। इन सभी कंडीशन को हम लोगों को फुलफिल करना है, ये चीजें होनी चाहिए। अगर आपका क्लोज टावर सही है तो जितने भी लैटिट्यूड होंगे उनका एरिथमेटिक सम बीजगणितीय योग शून्य होगा। अगर डिपार्चर, डिपार्चर का भी बीजगणितीय योग शून्य, ये दोनों कंडीशन पॉसिबल होनी चाहिए अगर क्लोजिंग एरर नहीं है तो। और अगर क्लोजिंग एरर है डियर तो उसका भी जुगाड़ है अपने पास। अगर क्लोजिंग एरर है तो उसका हमें एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। एडजस्टमेंट ऑफ क्लोजिंग एरर ना, एडजस्टमेंट ऑफ क्लोजिंग एरर। अब एडजस्टमेंट ऑफ क्लोजिंग एरर पे अगर मैं बात करूं तो क्लोजिंग एरर के एडजस्टमेंट देखिए क्या क्या चीजें आ जाएंगी। <clears throat> जैसे कि इसके लिए तीन मेथड सुझाए गए हैं डियर, इसके लिए तीन मेथड सुझाए गए हैं। एक बोडिच मेथड है, सी एफ बोडिच महोदय के नाम पर, ठीक है, C F Bowditch method, C F Bowditch method, Bowditch method ना। दूसरा है डियर जिसे हम लोग बोलते हैं transit method, transit method, transit method. और तीसरा है डियर जिसे हम लोग बोलते हैं ग्राफिकल मेथड, लेखा चित्रीय विधि। और ग्राफिकल, इसमें आपको यही दो पढ़ना है, ये आपको नहीं पढ़ना है। क्यों? क्योंकि ये ग्राफिकल मेथड है डियर, और ग्राफिकल मेथड वही है जो मैंने आपको surveying वॉल्यूम फर्स्ट में पढ़ाया था, वही मेथड है, इसलिए आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो, ठीक है, इसमें कुछ बहुत ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है। बोडिच मेथड या ट्रांजिट मेथड क्या कहता है? बोडिच मेथड या ट्रांजिट मेथड ये यूजफुल है बोथ जब एंगुलर और लीनियर दोनों एरर सेम इंपॉर्टेंस हो, angular and linear error have same importance, have same importance ना, सेम इंपॉर्टेंस अगर ये रखते हैं डियर, तो उस केस में हम सी एफ बोडिच मेथड अप्लाई करेंगे। ट्रांजिट मेथड जब only angular is, angular error is more, angular error is more important than <clears throat> angular error is more important, important than linear error. क्या है? लीनियर एरर, ठीक है ना। अब चलिए हम लोग बात करते कर लेते हैं सी एफ बोडिच मेथड के नाम पर। तो सी एफ बोडिच मेथड की अगर मैं बात करूं तो इसका यह है कि जो लीनियर एरर है, जो लीनियर एरर है डियर, वो जो रेखा है, जो सर्वेक्षण रेखा उसकी जो लंबाई है उसके अंडर रूट एल के, और जो एंगुलर एरर है, है ना, जो एंगुलर एरर है उस वो लेंथ के व्युत्क्रम के स्क्वायर रूट के समानुपाती होती है। मतलब जो लीनियर एरर होगी उसकी लंबाई के वर्गमूल के व्युत्क्रम समानुपाती, और जो एंगुलर एरर होगी उसके लंबाई के व्युत्क्रम के स्क्वायर रूट के समानुपाती होती है, ठीक है।
ये इस तरह से, ठीक है। तो इसके बारे में अभी बहुत सारी चीजें पढ़नी है, वो सब चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट लेक्चर में, ओके। तो जो भी चीजें पढ़ाई जा रही है उनको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करिए, because practice makes a man perfect. और रेडी रहिए क्योंकि कुछ ना कुछ वैकेंसियां आएंगी जरूर, और पढ़ाई करते रहिए, इसका बेनिफिट आपको जरूर मिलेगा। अगर आपने जेनिक पर अपना भरोसा दिखाया है, अगर आपने जेनिक पर अपना विश्वास दिखाया है, तो आप जो है निराश नहीं होंगे, आपको जेनिक्स पर वो सक्सेस मिलेगी जिस सक्सेस के लिए आप जो है लगे हुए हैं। तो बने रहिए जेनिक पर, एक्टिव रहिए जेनिक पर, और इसी तरह से यूजफुल, यूजफुल इंपॉर्टेंट चीजें मैं आपके लिए लेकर आता रहूंगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you everyone, thank you so much.